नमस्कार में हुनियः शर्मा स्वागत है आपका कुनली टीवी पर और मेरे साथ इस समय जो स्टूडियो में जुड़े हुए हैं मुए एस्ट्रोलजर मिस्टर नरेश कुमार जी स्वागत है आपका नमस्कार कुल्ली टीवी के सबीधर को सर आज हम अपने विवर्ज के लिए बहुत ही एहम जानकारी लेकर जुड़े हुए हैं क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं मंगल पर यानि कि मांगलिक दोश पर बहुत सारे लोगों को इससे बहुत डर लगता है क्योंकि इसे विवा का कारण भी माना जाता है यानि कि जब विवा कारे किया जाता है तो बड़ा ऐसे युवक और युक्तियों को डराया जाता है कि आपकी कुणली में मंगल दोष है या आप मांगलिक है इस वजे से आपकी शादी जो है द्रदी नहीं हो पा रही है इसलिए आपके जो विवा का मांगलिक करे इसलिए नहीं हो पा सबसे पहले तो यह इसकी definition क्या है? मंगल दोष होता क्या है? नहा, astrology में इतने planet हैं, साथ planet हम मानते हैं, राहु के तू छाया ग्राय है, उसमें भी पांच planet हैं, सूरे को हम पिता मानते हैं, और चंदर्मा को हम पालक मानते हैं, तो ग्राय जो हैं, उसमें गुरू है, बुद्ध है, शुक्र है, मंगल है, शुर्ष शनी है, यह पांच ग्राय मानते हैं, दो चाया ग्राय है, दो को हम सारा मानते हैं अस्रोलजी में, तो उसमें जो एक मंगल ग्राय है, उसकी जो परकृती है, वो फाइरी नेचर का है, वो अगनी तत्व का ग्राय है, इसलिए जब उसका परभाव सब्तम भाव पर है कुणली में, तो मांगलिक दोश समझाजाता है, यह ऐसे समझाएंगे, कि आपकी कुणली में लगर में मंगल हो गया, सातवीं दृष्टी सीधा सप्तम पर पड़ेगी, यह शादी का स्थान है, तो यह मांगलिक दोश हो गया, चोथी दृष्टी सप्तम पर पड़ी, मांगलिक दोश हो गया, आपकी कुणली में सप्तम में मंगल हो गया, सप्तम में तो मंगल बैठ ही गया, फिर वो शादी का ही भाव है, इसलिए मांगलिक हो गया, अश्टम में मंगल हो गया, तो सीधी दृष्टी पड़ती है दूसरे भाव पर, अब दूसरा भाव जो है 17 बहां में, 8 मघंवे, 12 बहां में मंगल हो तो उसको मांगलिक समझा जाता है इसलिए विचार किया जाता है कि यदि मंगल है तो सामने वाले कि कुंड़ी में भी मंगल हो, मांगलिक हो तो शादी करनी चाहिए, लेकिन नहाँ यह आदा सच है पूरा सच आगे बताते हैं कि वो रद कैसे होता है ये सच नहीं बताया जाता वो हम आज आपको बताएंगे definition के साथ बताएंगे सारी कुंडनिया लगा के बताएंगे इस तरह की वीडियो नहां ये वीडियो जो है यों कि मंगल दौश रद भी होता है क्योंकि कहा जाता है कि जो व्यक्ति मंगल दोश के साथ पैंदा हूआ वो आठ परसंट के आसपस अबादी आई सब आठ के आसपस आगी तो उनमें से पांच घरों में जब मंगल है तो वो मांगलिक हो गया इसका मतलब यह है कि आपकी पूरे ब्रमांड की अबादी या भारत की अबादी भी जहां पर अस्ट्रोलजी मानते हैं वैसे तो सब जगा प मांते हैं 45% के आसपास 42% के आसपास अबादी मंगलिक होगी क्या ऐसा संभव है शास्त्र ने बिलकुल नहा बताया हुआ है कि मंगल रद कैसे होता है मोटी मोटी डेफिनेशन में पढ़ता हूँ है माँ पढ़के भी सुनाओंगा मा लीजिए नहा कुंडली में मंगल रद हो जाता है और यदी मंगल योगा करक हो जाए तब भी रद हो जाता है मंगल की उपर गुरु की दृष्टी पढ़ जाए तब भी रद हो जाता है मंगल आपकी कुंडली में इन भावों में पढ़ा है केंद्र में यदी शुब ग्रह हैं तो भी मंगल रद हो जाता है शुब ग्रय को कही एस्टो ओ और बोल देते हैं कि सरफ गुरू हो गुरू नहीं गुरू के लावा शुकर भी हो बुद्ध भी हो तब भी केंदर में हो मंगल रद हो जाता है तो इतनी सारी डेफीनेशन है कि मंगल रद हो जाता है फिर क्या करेंगे लगन कुंड़ी से मंगली नहीं निकला उठाओ जी चंदर कुंड़ी निकालो एक में से तो मंगल निकली जाएगा ना नहा वहां से दिनी निकला तो शुकर से निकल लो यहां से नहीं निकला तो नमाश कुंड़ी से निकल लो जिसने मंगली नहा निकलना वो लगाता जाता है, आप मुझे बताओ, आप शाहद रखो आज, पंद्रा साल बाद उस शाहद को खोलो, वो कड़वा हो जाएगा क्या, नहीं होगा ना, मंगल अपनी परकृती नहीं छोड़ता, अपनी परकृती इसी कंडिशन पर छोड़ेगा जब उसके ओपर प्रभा रहना नहीं, मैं पंजबी में बोलना है, तो ऐसे कैसे नहीं रहना, वो यदि शहद है नहा, शहद अपना गुन नहीं छोड़ता, जहर बीस साल बाद खोल लो, जहर अपना गुन नहीं छोड़ेगा, नीम बीस साल बाद खोल लो, नीम अपना गुन नहीं छोड़ेगी, त सार्टिंग में विडियो के बताया कि वह उसकी मेचर है कि जब फारी, प्लैयों ! फारी प्लैंट है वह अपना गुन तत्व इस से छोड़ Off मंगल कभी रद नहीं होता अगे यह भी बता कि डिक रध किनके हो सकता है किनके कि नहीं होगा और किन तीन राषियों के उपर सबसे पहला की चैनल्हात है जैसे आप ने कहा सब्सक्राइब भी अवे मिलता है, यहां कहीं से चेक भी कर सकते हैं कि हां इसकी cancellation है? आप शास्त्रों को पढ़िए नहा, हुरा प्राशेश शास्त्र में, फल दीपका में पढ़िए, महुरत चिंतामरी में पढ़िए, जहां-जहां मांगलिक का विधान लिखा हुआ है, उसकी cancellation साथ में लिखी हुई है. सर फिर बाके astrologers क्यों नहीं बताते हैं? नहीं, मैं बताता हूँ, आपको astrology हो क्या गई है, तीस दिन में astrology सीखिए, उसमें बताई जाते हैं, कासरब दोष, मांगलिक दोष, केमदरुम दोष, आपका गुरु राहु चंडाल दोष, अंगारक दोष, ये दोष पढ़ा दिये जाते हैं, शनी बता दो, राहु या नोग्रे पढ़कर astrology नहीं सिखी राते हैं, वो डिपेंड करता है, आप कितना पड़े हो, आपके पास कितना ग्यान है, हालाकि मैं भी खुद 16 साल से हूँ, मुझे लगता है कि मैंने 2% भी नहीं बढ़ा भी, इतना ये वाइड सब्जेक्ट है, तो सबसे पहले तो ये पाफग्रा हो जाए, कोई भी पाफग्रा हो जाए, रहु आजाए, शणी आ जाए, माले आपके कुनली में मंगल है, आपके पांठ़न की कुनली में वहाँ पर रहु, शणी, सूर्य कोई भी आ गया, पाब घ्रह आ गया, तो वो रद हो जाता है, जब हम मैंश मेश bol्म के पंचमभाव का स्वामी होता है, व्रिष्टिक राशी उसकी पंचमभाव में आती है, वो त्रिकौन का भाव है, वो पवित्र हो जाता है, वो शुभ हो जाता है, इसलिए चोथे भाव का जो मंगल है करकराशी में वो नहीं आपको नहीं लगेगा, यदि सिंग लगन की मनगल करने चाह्य होराइ यह मंगल क्या कर रहे हैं शुप पर्भाव में शुक्र चन्द्र दूसरे भाव में आ गए और यह मंगल snacks bread जैसा हमने बताया कि मंगल गुरुद्राद रिष्ट हो जाए तो मंगलिक दोश रद हो जाता है केंद्र के भावों में रहु आ जाए मंगल रहु के साथ आ जाए तब भी रद हो जाता है यहां पर बता देंगे कि यार मंगल रहु साथ आ गया अंगारक बन गया जी अंगार के मन में भ्रहम है वो सारे वीडियोस हम लेके आएंगे और बताएंगे कि किस तरीके से एस्टॉलजी में जो है वो लोगों को खराब किया जाता है मैं मैं खराब शुबदी यूज़ करूँगा यदि मजबूत शुक्र और गुरू लगन में हो अब गुरू मजबूत आ गय लेकिन राशी वस्षण नी की है वो खत्म हो जाएगा मंगल यदि केंदर और त्रिकॉन में शुबग्रे आ जायें तीसरे छठे ग्यारवे में अशुबग्रे आ जायें तो लगन मजबूत हो जाता है तो वह उस केस में मंगल रद्दू हो जाता है सब्तमेश यदि सब्तम भाव में हो, मालीजी आप अपने घर में बैठे हैं, आपको कोई नुक्साम पंचा सकता है, नहीं पंचा सकता है, तो यदि सब्तमेश सब्तम में ही है, बुद्ध है सब्तमेश, और 12 लगन की मीन लगन की पत्रका है, बुद्ध सब्तम में पढ़ा ह यहां पर अब मेश राशी से दिखाना शुरू करेंगे बारा के बारा लगनों में दिखाएंगे कि मंगल कहां पर पोजिशन होगी उसकी और वो कैसे रद्ध होगा जी उस पर जाने से पहले एक सवाल है कि जैसे यह तो हमने सुना है कि जब मंगल दोश हो जाए ऐसे स्ट्रॉलेजर बताते हैं को शादी में देरी आती है तो का यह विवाह से संबंदिद ग्रह ही होता है मं मारे लाइफ के किसी और हिस्से पर भी अपनी द्रिश्टी डालते हैं देखिए निहा मंगल की तीन द्रिश्टी हैं चार साथ और आठ जहां पर वो द्रिश्टी पड़ेगी वो द्रिश्टी नेगटिव ही है मंगल भले आपकी कुनली में योगा का रख हो जाए लेकिन ही तो फडना खासरे तो वह ज्यादा ब्लीड कर वाएगा तो यह सकी प्रक्रिति है वह उसने करना मंगल ब्लंट साइल का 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 रख होता है बॉड़ी में ब्लंट का लिकविट पार्ट होता है वह हम से से कंसेडर करते हैं और मंगल जो है ब्लड से कल्पिलेट करते हैं अब बाडी में रेक्टरम का पार्ट होता है अब वहां पर रिया दि मंगल और के तु आजाएगी नहीं तो सजरी हो जाएगी डेफिनिटली हो जाएगी और ट्रांजिट में भी आजाए तब भी करवा दे तो यह उसकी प्रक्रिती है यह सिरफ मंगली के लिए कंसेडर नहीं करना चाहिए और मंगल ही बॉडी मास ही भी है बॉडी में जो मास है आपकी वो भी मंगल है और मंगल जिसकी कंडली में मजबूत हो जाए लगन में बैठ जाए कहीं वृष्चिक लगन का मंगल हो जाए और मंगली उसमें मंगल लगन में बैठ जाए तो उसके जैसा बंदा ताक्तवर नहीं होता फीजिकली पावर्फुल नहीं होता तो ऐसा बंदा बिमार भी नहीं होता हो जायेगा तो अगली कुणली की तरफ चलते हैं कन्या लगन की तरफ अगर लगन में जो cancellation होती है उसके बार में जान कर लेते हैं. दोनों कंडिशन में रद हो जाएगा. गुरु की राशी में बैठा मंगल भी रद हो जाता है. क्योंकि मंगल गुरु का मित्र है. शुक्र यहां पर आगे. मंगल यहां पर आगे. अगेन यहां पर गुरु की राशी में मंगल है. मीन राशी में शुक्र देख रहे हैं. कहने राशी में बैठे हैं वैसे ही रद दो रदता है लेकिन गुरू की दृष्टी से रद दो गया अब वहाँ पर शुक्र बैठे हैं सप्तम में शुक्र उच्च के हो गए मंगल अश्टम में कोई दिक्कत नहीं है मांगलिक दोश नहीं लगेगा क्योंकि शुक्र उस भाव में वह आपको मंगलिक नहीं रणने देंगे आगे देखते हैं तुला में क्या होता है